सरकार ने Input Tax Credit को किस प्रकार यूटिलाइज करना है इसके लिए ऑर्डर को स्पेसिफाई कर दिया है। TaxHeal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA SATBIR SINGH आपका स्वागत करता हूं। यह है सेक्शन 49 CGST 2017 का, जिसमें कि बताया गया है कि जो अमाउंट आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में अवेलेबल है Input Tax Credit का, उसे आपको किस प्रकार यूज़ करना है। यहाँ पे बताया गया है कि IGST का जो Input Tax Credit है उसका यूज़ सबसे पहले आपको IGST की आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी को पे करने के लिए यूज़ करना है। उसके बाद आप Central Tax या फिर स्टेट टैक्स की आउटपुट टैक्स की लाइबिलिटी को पे करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसी प्रकार Central Tax का Input Tax Credit सबसे पहले आपको यूज़ करना है अपने Central Tax की लाइबिलिटी को पे करने के लिए, और उसके बाद आप उसका यूज़ इंटीग्रेटेड टैक्स की लाइबिलिटी को पे करने के लिए कर सकते हैं। इसी प्रकार स्टेट टैक्स का सबसे पहले आपको यूज़ करना है अपनी स्टेट टैक्स की आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी को पे करने के लिए, और उसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं इंटीग्रेटेड टैक्स की लाइबिलिटी को पे करने के लिए। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि स्टेट टैक्स का जो Input Tax Credit है या फिर यूटी टैक्स का जो Input Tax Credit है उसका यूज़ आप Central Tax को पे करने के लिए नहीं कर सकते हैं। इसी प्रकार Central Tax का जो Input Tax Credit है उसका यूज़ आप स्टेट टैक्स या फिर यूटी टैक्स की आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी को पे करने के लिए नहीं कर सकते हैं। इसके बाद सरकार ने सेक्शन 49 ए को इंसर्ट किया है, जिसमें कि सरकार ने कहा है कि सेक्शन 49 को अप्लाई करने से पहले आपको सेक्शन 49 ए को अप्लाई करना है, जिसमें कि बताया गया है कि Central Tax, स्टेट टैक्स या फिर यूटी टैक्स के Input Tax Credit को यूटिलाइज करना है आपको IGST को पे करने के लिए, CGST को या फिर स्टेट GST को पे करने के लिए। लेकिन ये तभी कर सकते हैं यदि आपका जो IGST का बैलेंस है वो आपने पूरी तरह से यूटिलाइज कर लिया है। इसके साथ ही सरकार ने सेक्शन 49 बी को इंसर्ट किया था विद इफेक्ट फ्रॉम 1 फरवरी 2019, जिसमें कि कहा गया था कि इस चैप्टर की प्रोविज़न को अप्लाई करने से पहले सेक्शन 49 बी की प्रोविज़न को अप्लाई किया जाएगा, जिसमें कि सरकार ये नोटिफाई करेगी कि IGST का Input Tax Credit, CGST का Input Tax Credit, SGST का Input Tax Credit या फिर UTGST का Input Tax Credit किस ऑर्डर में यूटिलाइज करना है। लेकिन ये जो सेक्शन है वो subject to section 49 subsection 5 clause E and F की प्रोविज़न के साथ है, यानी कि स्टेट का जो IGST है उसे आप सेंट्रल के टैक्स को पे करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते। इसी प्रकार सेंट्रल के IGST को आप स्टेट टैक्स को पे करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब सरकार ने notification number 16 oblique 2019 Central Tax issue किया है ऑन 29 March 2019, जिसमें के CGST Second Amendment Rule 2019 notify किए गए हैं, और ये जो Notification है उस दिन से इफेक्टिव में आ जाएगा जब ये ऑफिशियल गजट में पब्लिश होगा।
इस Notification के द्वारा सरकार ने रूल नंबर 88 के बाद 88 ए को इंसर्ट कर दिया है, यानी कि Input Tax Credit को यूटिलाइज किस प्रकार करना है इसके ऑर्डर को स्पेसिफाई कर दिया है। यानी कि जो आईजीएसटी का Input Tax Credit होगा सबसे पहले आपको उसका यूज़ आईजीएसटी को पे करने के लिए करना है। उसके बाद यदि कोई अमाउंट बचता है तो उसका यूज़ आप Central Tax को पे करने के लिए कर सकते हैं या फिर स्टेट टैक्स को पे करने के लिए कर सकते हैं या फिर यूटी टैक्स को पे करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे वर्ड मे यूज़ किया गया है, लेकिन जो पहला पैराग्राफ यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे वर्ड शैल यूज़ किया गया है। इस प्रकार आईजीएसटी को पे करने के लिए सबसे पहले आपको आईजीएसटी को यूज़ करना है, उसके बाद जो बैलेंस बचता है उसका यूज़ आप Central Tax को पे करने के लिए कर सकते हैं या फिर स्टेट टैक्स को पे करने के लिए कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे जो प्रोविज़न डाली गई है उसमें कहा गया है कि जो सेंट्रल का Input Tax Credit है, स्टेट का Input Tax Credit है या फिर यूटी का Input Tax Credit है, उसका यूज़ आप आईजीएसटी को, सीजीएसटी को, स्टेट जीएसटी या फिर यूटी जीएसटी के आउटपुट टैक्स को पे करने के लिए कर सकते हैं। लेकिन ये तभी करना है आपको जब आप आईजीएसटी के Input Tax Credit को पूरी तरह से यूटिलाइज कर लेंगे। इस Notification को डाउनलोड करने के लिए लिंक इस gst news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। यदि आप GST के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट को रेफर कर सकते हैं। यहाँ पे आप टॉपिक वाइज GST और इनकम टैक्स की वीडियोस को रेफर कर सकते हैं।
आज की GST की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ।